परभात खबर गुमला गुमला परसासन मरवाडी युवा मंच वा महाईस्वरी युवा संगठन के सैंक्त पर्यास से सदर अस्पताल गुमला के बलड बैंक में रखडान कैम का आयोजन किया गिया यह कारिकरम 20 वे रखडाता दिवस पर आयोजित था गुमला डिसी कर्ण सत्यार्थी गुमला डियस्पी विरेंदर टोपो चेनपूर एश्डिपियो अमिता लकड़ा प्रभात खबल गुमला के बीरो इंचाल दूर्जे पासवान सहित 45 लोगों ने रगदान किया रगदान करने में सदर अस्पताल के कर्मी मरवारी युवा मंचुवा गुमला के युवा भी सामिल थे सहिया संग की महिलाए भी कैंप में भाग लेकर रगदान की इससे पहले रगदान कैम का सुभारम गुमला DC करन सत्यारती CS डॉक्टर राजु कच्छप DS डॉक्टर अनुपम की सोर ने किया रगदान को लेकर लोगों में उत्साह देखा गया ओही रगदान करने वाले हर एक सदस्य को बलेड बैंक द्वारा रगदाता कप दिया गया मौके पर DC ने कहा है कि रगदान महादान है इस अभियान में हर कोई को भाग लेना चाहिए ओही CS डॉक्टर राजु कच्छप ने कहा कि हर तिन महना में कोई भी 18 वर्ष से उपर के युवकियूती रगदान कर सकते हैं DS अनुपम की सोर ने कहा है कि रगदान एक ऐसा आउसर है जिसे हम सभी को करना चाहिए रगदान से किसी को चुकना नहीं चाहिए इससे कई लोगों की जान बस सकती है टेकनिसियन राकिस कुमार ने कहा कि बलेड बैंक में आने वाले हर एक मरीज को रख्त दिया जाता है एक ऐसी चीज है कि आप पहली बार जब कर रहे होते हैं तो काफी जिजए होती है डर होता है काफी कि इससे क्या होगा शरी में कमजोरी तो नहीं आजाएगी पर एक बार आप दर देते हैं और उसके बाद जो आपको संदूश का एसास होता है कि आपने जो रख्त दान किया उससे किसी मरीज की जान बढ़ सकती है उसके बाद आपको जो है जो अन्भूती होती है वो रहत सुपद होता है पर आपको एक सीज मैं देखता हूँ कि ऐसा डॉक्रा साब ने बताया कि हमारे ग्रूप भी बने हुए है और नगातार निरंतर बार बार जो इसका अंतराल है निर्धारित उसके बार ब्लड दोरेट करते जाते हैं ऐसे भी लोग है जिनोंने उदाहरण पेश किया है और समाज के सामने 20 बार 25 बार ब्लड दोरेट करें तो आज के दिन विशेश उप से उन सभी लोगों का जो ब्लड डोनेट करके जान बचाने में बहुत हरतुपूर निका अदा करते हैं उनका नेवाग भी करें साथ ही साथ वैसे लोग जो बिल्कुल एल्दी हैं उनको कोई शरीर में कोई समस्या नहीं है और उनको केवल डर के कारण ब्लड डोरेट करने से पीछे हैं या पर सोचते हैं कि कहा करना है कैसे करना है इस प्रकार की समस्या जिपर होती है तो सिर्फ में आप ही करोगा कि एक ऐसी चीज है जिसमें आप अपने शरीर का एक केवल हाग बे रहे हैं जिससे किसी की जान कर सकते हैं और आप जो ब्लड देगे वो नॉर्मल प्रोसेस में कुछ दिरों में वापस आपका बाडी भी जेनरेट करनेगा जैसे डोकर साब ब कि और इस चेत्र में लोग कोई जो विसकर्सक्शन हैं जो ब्हांतियां हैं प्रम हैं उनको दूर करते क्या शकता है ताकि किसी भी मरीज को हम दो ब्लड के लिए काड़ते ना बेखे कई बार ऐसा होता है कि हमारे कास भी मरीज आदाते हैं परेशान होकर और तो जब लगत के निवेजेतन हमारे स्वास्त करमचारी अनम एवं पारा मेडिकल स्टाफ और साथी साथ मीडिया के बंदू आप सबों का मैं स्वागत करता हूँ यह ब्लड डोनेड के सुबासर पर यह बताना अतियावस्यक है कि हमने कितने भी तरक्की कर लिए कितने भी साइंस में हम लोग प्रगति कर लिए हैं लेकिन अभी तक हम ल हमारे पास थैलसीमिया सिकल से लेनीमिया और साथी साथ सी सेक्षन या फिर कोई भी ऑप्रेशन होता है उसमें हमें ब्लड क्यों सकता पड़ती है और इसके लिए ब्लेट डोनेशन अती आवस्यक है ताकि हम लोग दूसरे का लाइप बचा सके तो बहुत-बहुत-बहुत हाई जो लोग बने डोनेट करते हैं और जो नहीं करते हैं उनको भी कमचा का माज सीख लेने के जरूरत है कि वो भी अगर स्वास्त है पूरी तरह तो हार तीर महें पर एक दान करें ताकि उनके ब्लड से किसी और व्यक्टी की जान बचाई जा सके इनको बहुत-ई-जरू भी आगरा करती हूं कि वह भी इसा निजार ऐगया है और लोगों के जीओन बचाने के लिए ब्लड से ही दिया जासी है प्रभातकाबर.com विश्वास वही रवतार नई